हाय गाइस, आज हम बताने वाले हैं आपको ऐसे पौधे के बारे में जिसको हिंदी में राखी फल कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, और इसका इंग्लिश नेम है passiflora foetida. उसको अलग नामों से भी जाने जाते हैं, जैसे कि bush, mauritia, wild, stinking passion flower के नाम से भी ये पौधा को जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसका अंग्रेजी में स्ट्रिंकिंग PSN FLOWER कहते हैं और नेपाली में घड़ी फल कहते हैं। गुजराती में दोस्तों इसे कृष्णा कमल भी कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये देख रहे हैं ये पत्तों वाला पौधा और इसमें आगे फल भी लगे हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, यह पौधा सारे भारत में पाया जाता है। इसके दो प्रजाति होते हैं, एक तो जंगली जिसका नाम है कृष्ण कमल और दूसरा है, दूसरे का नाम भी है कृष्ण कमल। एक तो जंगली कृष्ण कमल है और दूसरा कृष्ण कमल के नाम से जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसके फूल देखने में बहुत ही खूबसूरत होते हैं। जी हाँ दोस्तों, और देख रहे हैं इसके फूल एकदम देखने में बहुत ही खूबसूरत होते हैं और ये राखी की तरह होता है, जैसे हम किसी के हाथ पे राखी बांधते हैं उस तरीके से ये दिखता है। जी हाँ दोस्तों, यह ज़्यादातर ये पौधा आपको पहाड़ी पहाड़ी क्षेत्र एरिया होता है वहाँ मिलेगा। इसके फूल देख रहे हैं, सफ़ेद कलर का जो फूल है एकदम खूबसूरत, देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा आपको और बहुत ही खूबसूरत लगता है। एक राखी की तरह रखता है कि आपको जो नॉर्मली राखी के त्यौहार में किसी को हाथ पर राखी बांधते हैं उस तरीके से ये दिखता है। इसका राखी पुष्प भी इसको कहा जाता है क्योंकि इसका दिखना राखी जैसा ही होता है। जी हाँ दोस्तों, इसका फल पोषक, अमल, मधुर होता है। जी हाँ दोस्तों, इसका पत्ता कषाय, अवसाधक और बलकारक होता है। इसके पौधे में काफ़ी मात्रा में ऑक्सीजन होती है। जो ये इसका पौधा है इसके अंदर काफ़ी मात्रा में ऑक्सीजन होती है। आइए अब इसके प्रयोग के बारे में जानते हैं कि ये पौधा किस किस प्रयोग में आता है और इससे क्या-क्या फ़ायदा होता है। जी हाँ दोस्तों, आपको इस बारे में बता दूँ तो दोस्तों इसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता होगा ये पौधे के बारे में, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इसका मात्रा से सेवन करने से ये आपको नुकसान भी पहुंचा सकता है। इसका पत्ता जो है, इसका पत्ता पीसकर लगाने से शत और भ्रम का शमन जो होता है वो ठीक हो जाता है। इसके पीसे पत्ते को आंखों के चारों तरफ लगाने से अशिशोध और शमन होता है दोस्तों। इसके प्रयोग से आपका अगर दांत में प्रॉब्लम है तो इसका जो प्रयोग करेंगे तो जो दांत का रोग है वो भी ठीक हो जाता है। और इसका जो पत्ता पीस कर इसका रस, पत्ते पीस कर इसका रस 10 मिलीग्राम आपको निकाल लेना है। इसका सेवन करने से जो आपकी सांस की प्रॉब्लम है, सांस फूलना है, तो वो प्रॉब्लम आपका ठीक हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, गाइस, इसके पत्ते का क्वाथ बनाकर 10 मिलीग्राम सेवन करने से आपको जिसे नींद नहीं आती है, नींद ना आने की प्रॉब्लम है, उससे नींद बहुत अच्छी आएगी। जी हाँ दोस्तों, यह पौधा विषाक्त होता है, इसका मात्रा मतलब बहुत ही कम मात्रा में सेवन करें, पाँच मिलीग्राम से लेके सिर्फ दस मिलीग्राम तक सेवन करें। और एक चीज़ मैं बता दूं दोस्तों, इसका सेवन करने से पहले आपको अपने कोई भी जो आयुर्वेदिक चिकित्सक है जहां आप दवाइयाँ लेते हैं उनसे पहले संपर्क कीजिए, पहले पूछिए, फिर इसका सेवन कीजिए। ये ज़्यादातर आपको हर जगह नहीं मिलेगा, ये हर आपको ज़्यादातर पहाड़ी एरिया में ही ये आपको ये जो पौधा है आपको मिलेगा। तो दोस्तों और भी सारे इसके बहुत सारे गुण हैं जो आपको इसके पौधे के यूज़ कर होंगे। तो दोस्तों ये छोटी सी जानकारी आपको दी है हमने, तो इसका सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर को संपर्क कीजिए, अपने चिकित्सक को संपर्क कीजिए, तब जाके इसका सेवन करें। तो दोस्तों ये हमारी छोटी सी वीडियो, अगर हमारी जानकारी आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल में बने रहिए। इसी तरीके से नई वीडियो लाते रहेंगे। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।